नमस्कार दोस्तों वेल्कम ट्यूरों चैनल लेर्ण ट्यूरों बाइक यार्स तोड़ी वोड़ी डिस्कॉसिंग बाट आई-बी रिल इस्टेट इंडिया बुल्स रिल इस्टेट लिमिटेड विकॉस कंपनी ने आज अपना क्वार्टेली रिजल्ट अनॉंस किया है अब क्या यहां से और कितनी गिराउट आ सकती है कहां पर सपोर्ट बनेगा इन सबीचों को जह करेंगे तो कौन सा प्राइस जो है रिस्टेट का काम करेगा उसको वीचा करेंगे तो चली सबसे पहला चाहिए कंपनी का रिजल्ट को चक्किया देगा तो फ्रेंड कंपनी का रिजल्ट आपके सामने में है जो भी में डिस्टेशन करेंगे दाट वुड बी इन मिलियन यहां पर देख सकते हैं जो भी नंबर है वापका मिलियन में रहेगा और कंपैरसंड जो होगा आपका ये लिन कॉटरली बेसिस में करेंगे तो यह देखी yearly basis में गिरावट है quarterly basis में 1082 से बढ़ करके 1118 हो गया है तो quarterly basis में income बढ़ करा रहा है अब कंपनी का expense को चक्किया जा तो यह देखिए company expense यानि इस income को generate करने में कितना खर्च हुआ तो 1401 का भी है last year था 3894 because company ने other expense में अच्छा खासा आड़ किया था देख सकते हैं तो company का last year expense बहुत जाता था प्रिविएस quarter में 1246 का था तो इस income expense से minus करेंगो तो company का आ जाएगा profit before tax को में लोग चक्क कर लेते हैं है profit before tax देखिए हाँ बताया जा रहा है 283 का loss में है company इस quarter में पिछले साल December में 2364 की loss में थी यानि loss जो company का था वो घट रहा है तो यह है पर पॉजिटिव चीज़ है कि year on year basis में company का loss कम हुआ है and quarterly basis में loss थोड़ा बढ़कर आ रहा रहा वन 63 से बढ़कर के 23 हो गया तो फ्रेंट रिजल्ट जो है ना एक mixed kind of result यहां देखने को मिल रहा है अब यह company का tax को माइनस करने के बाद क्या आता है इरली basis में बढ़िया है वाटरी basis में 182 से लॉस बढ़कर के 35 है तो फ्रेंट जैसा कि मैंने बता है mixed kind of result है और यहां देखने को मिल रहा है उतना बढ़िया रिजल्ट नहीं है अब है management के तरफ से क्या update आया उसको check कर लेंगे तो देखी meeting हुई थी आरोहां पर उनने का कि while reviewing the subdued earning तो खुद management का करना है कि उतना बढ़ी earning नहीं है subdued earning update and financial result compared to its peer अपने peers जब compare कर रहा है तो यह earning उनको खुद subdued लग रहा है तो हैंपर fundraising की यह बात सोच रहा है इट वास डान डिसाइड़ तो कन्वीन अनधर बोर्ट मीटिंग शौर्ट इन ड्यू कोर्स डिसका सच पंड रिजिंग अन अनधर अन अधर प्लान प्लान चल रहा था उसमें भी डिले देखने को मिल रहा विकॉस पोट से हमेशा तार अब है कंपनी का चार्ट जैसे कि हम लोग ने इस चेर को 86 के प्राइस से डिसक्रिशन करना स्टार्ट किया कंपनी ने इसके बाद हमारा टार्गेट 125-120 के रेंज में था याद कीजिए अगर आपने लास्ट दूले चेक्टिया तो आपको मिलेगा अच्छा गास हम लोगो देख सकते हैं 121 21 से 125 के रेंज में रेंज में निकल करा रहा है चार्ट जो रहता है शॉट टर्म ट्रेंड में अभी थोड़ा बेरिश है लेकिन लॉंग टर्म लॉंग टर्म विकली अंग मंतली चार्ट अभी स्टिल बॉलिस है काफी अभी इसमें और फ्यूल बचा विए अच्छा लगा देन फिल्व लाइक किजिगा शेर्ट इना चानल को सब्राइब किजिगा थैंक यू